हेलो दोस्तों, मैं हूँ मंदा, रेसिपी सिखाती हूँ। मंदाज डायरी में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ हलवाई स्टाइल गोभी मटर की सब्ज़ी। आपने तो कई प्रकार की गोभी बना के खाई होगी, लेकिन आज हम हलवाई स्टाइल गोभी मटर की सब्ज़ी बनाएँगे। तो चलिए सीखते हैं कि गोभी मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। गोभी मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए आधा किलो साफ की हुई गोभी, एक कटोरी मटर, दो तेज पत्ता, दो तीन लवंग, एक बड़ी इलायची, तीन चार हरी इलायची, एक छोटा टुकड़ा कलमी का, दो कटे हुए टमाटर, दो प्याज बारीक स्लाइस में कटे हुए, दो लाल मिर्ची सूखी हुई, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, स्वादानुसार नमक, दो चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, पाँच छः काजू, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी और आधा चम्मच धनिया पाउडर। सबसे पहले हम खड़े मसाले भुनेंगे। गैस ऑन करना है और कढ़ाई रखना है। कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालना है। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें एक तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक कलमी का टुकड़ा, तीन हरी इलायची और तीन चार लवंग डाल के इसे हमें धीमे आंच पर सिर्फ 10-20 सेकंड भुनना है। अब हम इसमें दो कटे हुए प्याज डालेंगे और इसे धीमे आंच पर भुनेंगे। प्याज को हमें सिर्फ आधा मिनट ही भुनना है। प्याज को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ नमी निकलने तक हमें इसे भुनना है। रेसिपी बनाते बनाते हम बीच बीच में छोटी मोटी टिप्स देते रहते हैं, जिससे रेसिपी और भी अच्छी बनती है। तो यह वीडियो या फिर जो कोई भी वीडियो हमारे चैनल पर हो, उसे आप पूरा देखिए ताकि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट बने। प्याज भून के हो चुका है। अब हम इसमें दो लाल मिर्ची सूखी हुई, एक इंच अदरक का टुकड़ा, पाँच छः लहसुन की कलियाँ डालकर भूनेंगे। लहसुन अदरक मिर्ची भून के हो चुकी है। अब हम इसमें दो कटे हुए टमाटर डालेंगे और इसे भी हमें एक मिनट भुनना है। अब हम इसमें चार पांच काजू डालेंगे और उसे भी भुनेंगे। मसालों को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा ही भुनना है।
टमाटर भी भुन के हो चुका है और सभी मसाले भुन के हो चुके हैं। अब हम गैस बंद करेंगे और इसे साइड में रख के ठंडा करेंगे। बाद में मिक्सर जार में पीसेंगे। मसाले ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसे पीसेंगे। एक मिक्सर जार लेना है और मिक्सर जार में सभी मसालों को डालकर मसालों का पेस्ट तैयार करना है। पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। इसी तरह आपको मसालों का बारीक पेस्ट तैयार करना है। अब हम गोभी मटर को तेल में फ्राई करेंगे। गैस ऑन करना है और कढ़ाई रखना है। कढ़ाई में पाँच छः चम्मच तेल डालना है। जब तक गोभी तल के नहीं होती, तब तक हमें गोभी को तलना है और सॉफ्ट करना है। गोभी को तेल में तलने से गोभी जल्दी पकेगी और सब्ज़ी बनाते समय हमें गोभी को ज़्यादा पकाना नहीं पड़ेगा, इसलिए हमें गोभी को तेल में तलना है। गोभी तल के हो चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह आपको गोभी को तलना है और मटर को भी इसी तरह तलना है। अब हम मटर को तलेंगे। यह प्रोसीजर हमें धीमे आंच पर ही करना है। मटर भी तल के हो चुके हैं। अब हम इसे एक कटोरे में निकालेंगे और उसी तेल में हम सब्जी के लिए ग्रेवी बनाएँगे। अब हम इसमें एक तेज़पत्ता, आधा चम्मच जीरा, पेस्ट को तेल में डालकर पकाएँगे। जब तक तेल नहीं छूटता तब तक तेल में पकाना है और बीच बीच में चलाते रहना है। यह प्रोसीजर हमें धीमे आंच पर ही करना है। अब हम एक कटोरी में सभी मसालों को मिक्स करेंगे। एक कटोरी लेना है और कटोरी में एक चौथाई चम्मच हल्दी, दो चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल के सभी मसालों को मिक्स करना है और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सभी मसालों को मिक्स करना है। आप इसमें थोड़ा दही भी डाल के मिक्स कर सकते हो।
ग्रेवी पक चुकी है और तेल भी छूटने लगा है। इसी तरह आपको ग्रेवी को पकाना है। अब हम सभी मसालों को डाल के मिक्स करना है। सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसे सिर्फ़ आधा मिनट पकाएँगे। आपको अगर खट्टा पसंद हो तो दो तीन चम्मच दही भी डाल सकते हो। सभी मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। ग्रेवी को हमें बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो कढ़ाई के तले में लगेगी। इसीलिए हमें धीमे आंच पर ही ग्रेवी को पकाना है और बीच बीच में चलाते रहना है। सब्ज़ी की ग्रेवी बन के तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें तली हुई गोभी मटर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा पानी डालकर इसे हम एक दो मिनट पकाएँगे। ढक्कन ढककर गोभी और मटर को हमें ग्रेवी में सिर्फ़ पाँच मिनट पकाना है। पाँच मिनट हो चुके हैं और गोभी अच्छे से पक चुकी है और सब्ज़ी बनके तैयार है। अब हम गैस बंद करेंगे और इसे एक बाउल में सर्व करेंगे। हमारी गोभी मटर की सब्ज़ी तैयार है। सर्व करो, टेस्ट करो, एंजॉय करो और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी में। अरे रुको रुको, जाने से पहले लाइक करो, सभी के साथ शेयर करो और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल पर करो ताकि जब भी कोई नई रेसिपी रिलीज़ हो तो सबसे पहले आपको मिले।